हेलो दोस्तों, हमारे पास एक गवर्नमेंट टैब है, हरियाणा गवर्नमेंट टैब का टैब है एक सैमसंग का। उसको हमें अनलॉक करना है। उसमें गवर्नमेंट का लोगो छपा आता है। उसको अनलॉक करने के लिए हमारे पास एक व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहा है कि भाई हमारा टैब अनलॉक कर दो। तो अब हम उसको आपके लिए करके बताएंगे किस तरीके से होता है वो अनलॉक। तो उसका एक इजी मेथड है, उससे हम आपको ले करके बता देंगे। आपको कोई बाईपास नहीं करना, कुछ नहीं करना, आपको डायरेक्टली हम अनलॉक टूल से करके दिखाएंगे, ठीक है। उसमें एक आपको दो उस बंदे का टीम व्यूअर आईडी चाहिएगी, टीम व्यूअर पर आईडी कनेक्ट कर कर उसका आप टैब को अनलॉक कर सकते हो। तो उसको करने के लिए मैंने मैंने उसका टीम व्यूअर ऑलरेडी एक्सेस कर रखा है, मेरे पास है। तो उसमें मैं क्या करूँगा, करने के लिए मैं सीधा जाऊँगा मैं। तो इसे करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा लें। तो इसे करने के लिए हमें पहले उसके सिस्टम पर अनलॉक टूल ओपन करना पड़ेगा। तो उसके सिस्टम पे ऑलरेडी अनलॉक टूल ओपन है, जो कि मैंने अपनी आईडी पासवर्ड से ओपन किया है। तो उसे करने के लिए हम सीधा, आपका इसमें काफ़ी है Samsung, Vivo, M I, Oppo, वो है सैमसंग का टैब, लेकिन आप सैमसंग में नहीं जाएंगे, सीधा ठीक उसमें मीडिया टेक सी पी लगा हुआ है, मीडिया टेक पे जाएंगे। मीडिया टेक पे जाने के लिए मीडिया टेक पे गए, एम टी के यूनिवर्सल पे गए। तो यहाँ से आप इसका बूट डिवाइस लेंगे, बूट डिवाइस। अब उस भाई से बोलेंगे कि भैया अपने टैब को कनेक्ट करो। तो मैं लिखता हूँ उसको, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, टैब कनेक्ट करो, वॉल्यूम माइनस वॉल्यूम प्लस। देखो उसने कनेक्ट कर दिया, अब कनेक्ट हो रहा है। हमने यहाँ से क्या किया, इसका बूट डिवाइस लिया। बूट डिवाइस लेने के बाद जैसे ही ये बूट डिवाइस हो जाएगा, इसको साइड में कर देते हैं। बूट डिवाइस करने के बाद इसमें आपको करना पड़ेगा रिस्टोर एनवी, ये वाला रिस्टोर एनवी। इसके लिए फ़ाइल की ज़रूरत पड़ेगी। फ़ाइल के लिए सीधा सा हम अपने डेस्कटॉप पे जाएंगे, इसके लिए फ़ाइल देंगे। तो ये फाइल है, इसके डेस्कटॉप पे इसको हम कॉपी करेंगे। तो ये हमने इसके डेस्कटॉप पे ये फाइल डाल दी, तो ये इसके डेस्कटॉप पे ये चली गई होगी फाइल, ये यहाँ पर ये फाइल रहेगी। इसको हम एक्स्ट्रा ठहरी करेंगे, तो एक्स्ट्रा ठहरी करेंगे। इसमें पासवर्ड लगा हुआ है, इसको पासवर्ड को एंटर करेंगे, ठीक है।
अभी फाइल डेस्कटॉप पड़ी है, रिस्टार एनवी करेंगे, रिस्टार्ट एनवी, तो इस फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर सेलेक्ट करेंगे तो ये आपके लिए दिखाएगा restart, restore NV, restore NV F S okay, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद ये फाइल हमने, हमारी फाइल है ये, उसके पीसी से ये डिलीट कर देनी है, ठीक है। तो इसको हमने उसके पीसी से डिलीट किया। तो अब क्या करना है हमको, अब हमको इसमें सैमसंग में फ्लैश में जाके इसका मॉडल सेलेक्ट करना है। सैमसंग मॉडल सेलेक्ट हुआ है ऑलरेडी और टैब टी दो सौ पच्चीस सेलेक्ट कर रखी है। तो ये सेलेक्ट करने के बाद फिर दोबारा एम टी के यूनिवर्सल में जाना, यहाँ से हमें फॉर्मेट डाटा, तो यहाँ थोड़ा ध्यान करना है, format data one by recover, F R P select कर कर ये सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। ये यहाँ पर डन दिखाएगा। तो इसको यहाँ से सीधा रिबूट कर देना है, फ्लैश में जाना है और फॉर्मेट कर देना है। ये मैंने फास्ट इसलिए किया है कि आप फिर दोबारा रिकनेक्ट करके टैब को लगाते, अब इसे रिकनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए फास्ट किया था यहाँ से। अब ये सीधा इसका काम फिनिश हो गया है, तो ये टैब अनलॉक हो गई है। अब ये टैब रिकवर मोड में जाएगी। रिकवर मोड में जाने के बाद उसको आपको वहाँ से फैक्ट्री रीसेट करना है। फैक्ट्री रीसेट करने के बाद तो उसको कंप्लीट सेटअप करना है। एफआरपी आपसे ये नहीं लेगी, लेकिन एक चीज़ मैं बताना भूल गया था, इसमें से सिम बाहर निकाल देनी है। सिम इसके अंदर नहीं होनी चाहिए, सिम बिल्कुल बाहर होनी चाहिए। तो इसको ऑन होने में पाँच मिनट लगेंगे करीब, तब तक के लिए मैं वीडियो को पुश कर देता हूँ। उसके बाद इसको आपको सैमसंग सैमसंग का टैब पूरा ऑन हो जाएगा। इसको यूएसबी अलाउ देकर एक सॉफ्टवेयर है, उससे इसका डिसेबल कैनवास करना। डिसेबल कैनवास करने के लिए एक टूल की ज़रूरत पड़ेगी आपके लिए, तो वो टूल इस सिस्टम में होगी शायद, एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे कहाँ पे है, कहाँ पे ये रहा। तो इस टूल को यहाँ से ओपन करना है, मैं ओपन करके रख लेता हूँ। तो जैसे ही टैब ऑन होगा, यूएसबी अंदर से अलाउ देंगे, अबाउट में जाके वेल्डिंग पे दबाएंगे पाँच चार बार, उसके बाद क्लिक करने के बाद यूएसबी अलाउ हो जाएगा। तो फिर वह के बाद में आपको यहाँ से इसका कैनवास डिसेबल कर देना है। दोस्तों मैं इसमें टैब ऑन हो रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ी देर के लिए पुश कर देता हूँ।
दोस्तों, हमने वेट किया था उसके लिए कि सैमसंग की टैब ऑन हो जाएगी। उसको आपको एस एम डब्ल्यू सैमसंग की जो टूल आती है उसको आपको अब उसका कैनवास डिसेबल करना है और उसका ओ टी ए डिसेबल करना। उसके लिए हम दोबारा से उसके टीम व्यूअर पे जाएंगे। तो उस पर टीम व्यूअर पे जाने के बाद तो हम इस सॉफ्टवेयर को S M F W S M F W S M F W को एस एम एफ डब्ल्यू को हम ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के लिए सीधा इसके पीसी पे गए, इसको ओपन किया। और दोस्तों एक चीज़ थी, इसके बीच में मैंने एक फ़ाइल सेलेक्ट की थी, वो फाइल के लिए आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, उससे आप फाइल के लिए कांटेक्ट हमसे कर सकते हैं, तो वो फाइल हम आपके लिए दे देंगे। तो तो इसके लिए आपको आ, सीधा आपको एडीबी में जाना है और उससे बोलना भाई यूएसबी अलाउ करो। उसमें यूएसबी डबिंग में जाकर यूएसबी डबिंग ऑन करना, अबाउट में जाकर आपको यूएसबी डबिंग ऑन कर देना। तो एक मिनट, थोड़ा नेट स्लो है, हो सकता है कि उसने कर रखा हो, एक बार हम ट्राई कर लेते हैं। डायरेक्टर डिसेबल करना है यहाँ से, यानी कि ओटी अपडेट, ओटी अपडेट को हमने डिसेबल करना। अब वहाँ पे यूएसबी अलाउ मांगेगा ये, देखो ये, ये अपडेट डिसेबल अपडेट सक्सेसफुल, यानी कि इसकी जो अपडेटिंग आएंगे ना वो डिसेबल हो गई, अपडेट नहीं होगा खुद। तो फिर इसके लिए हमें जाना पड़ेगा टेस्ट मोड पर। टेस्ट मोड पर जाने के बाद यहाँ से हमें डिसेबल कैनवास कर देना। यहाँ पर टैब आपका एक बार सक्सेसफुल होगा, उसके बाद रिबूट हो जाएगा और ऑन कंडीशन में चला जाएगा, फुल वर्किंग में काम करेगा। आप यूट्यूब चलाओ, गूगल क्रोम चलाओ, इंस्टाग्राम चलाओ, कुछ भी चलाओ, फेसबुक चलाओ, सब चलेगा। लेकिन इसको आपको फैक्ट्री रीसेट नहीं करना। कस्टमर से बोल देना कि भैया फैक्ट्री रीसेट मत करना, लेकिन फिर वही आपका गवर्नमेंट लोगों को आ जाएगा आपका टैब। तो और इसको करने से पहले एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, मैं बताना आपके लिए भूल गया था कि इसकी सिम बाहर रखनी है। जब आप अनलॉक टूल पर कनेक्ट करो ना इसको, इसकी सिम निकाल देना, तो उसको सिम बाहर करना आपको, जब इस पे काम करना तो आपका डन हो गया है। तो ठीक है, तो थैंक यू दोस्तों। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। अब मैं इसका टीम व्यूअर डिस्कनेक्ट कर देता हूँ, तो टीम व्यूअर डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों आपकी टैब सक्सेसफुल अनलॉक है ये। मैं एक बार एक फ़ोटो लेता हूँ उससे, मैं एक बार व्हाट्सएप पे जाता हूँ, व्हाट्सएप पे गया तो ये व्हाट्सएप पे गया, फोटो डालो, वो फोटो डालेगा कि टैब अनलॉक हुआ या नहीं हुआ। तो ये हो गया फोटो, ये सक्सेसफुल है टैब आपकी, ठीक है, फुल वर्किंग में। इससे पहले जो हमारे पास फोटो आया था वो ये था, ये इसमें लॉक लगा था। यहाँ तो अगर इस लॉक को आप प्रेस करोगे ना तो इसमें खट्टर का फोटो आएगा, डायरेक्टर हरियाणा गवर्नमेंट का लॉक आएगा। यह लॉक होने के बाद ऐसा आ जाएगा। अब इसको रिबूट करो, फैक्ट्री रीसेट नहीं करना है, अपडेट भी नहीं करना है, और फुल एंजॉय करो, चलाओ। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर दोस्तों वीडियो देखने के लिए।